बच्चो जिस प्रकार से हमारे शरीर की रक्षा हमारी त्वचा करती है उसी प्रकार से पौधों में भी त्वचा पाई जाती है जो उनके शरीर की रक्षा करती है लेकिन प्रशन ये उटता है कि ये त्वचा दिखती कैसे हैं चलिए इसे देखने के लिए हमें क्रिया पानी आप रियो की पत्ति को देख सकते हैं इसकी ये उपरी परत है जो हरे रंकी दिख रही है और इसकी ये नीचली परत है जो लाल रंकी दिखाई दे रही है इसके जगे आप दूसरी मानसल पत्तिया भी उपयोग कर सकते हैं लेकिन बच्चों आपको ध्यान रखना होगा जब आप मानसल पत्ती लेंगे तब आप उसे अभिरंजित करेंगे सबसे पहले हम इस रियों की पत्ती को एक दबाव के साथ तोड़ेंगे ताकि इसकी निचली जिल्ली अलग हो जाए फिर हम उसे ब्लेट की सहाथा से काट लेते हैं और पानी में डाल देते हैं ताकि इसकी कोशिकाय सूख न जाए इसे हम स्लाइट के उपर रखेंगे और इसमें एक बोन ग्लिसरिन की डालेंगे अब हमें स्लाइट को कवर स्लिप से फॉर्सेप और नीडिल की सहाथा से थीरे से ढखना है और बच्चो आपको ध्यान देना है जब आप इसको ढखेंगे तो इसमें हवा के बुलबुले अंदर प्रवेशना करें इसलिए हम इसे धीरे-धीरे से ढखते हैं इस प्रकार से मेरी स्लाइट रेडी हो गई है चलिए इसे हम सुक्षमदर्शी में देखते हैं तो सुक्षमदर्शी में जो कोशिकाय दिख रही है वे पौधे की बाहे परत बाहे तवचा या जिसे तवचे उत्तक कहते हैं ये पौधो की रक्षा करती है इन कोशिकाओं में अंतिर कोशिकी अस्थान इंटरसैलोस पेस नहीं दिख रहा है इसके अलावा इसमें कुछ विशिश प्रकार की रचनाए भी दिख रही है जिसे हम रंद्र कहते हैं इन रंधरों को दुवरिक आकार की कोशिकाय घेरे हुए हैं जिसे रक्षी कोशिकाय कहा जाता है और इनका कारे होता है वायू मंडल से गैसों का आदान प्रदान करना इसका अलावा इन रंधरों का काम पानी को वाश्प के रुप में बहार निकालना भी होता है अगर आपको इस प्रकार की कोशिकाय का समू दिखाई दे तो इस प्रकार की कोशिकाय के समू को हम त्वच्य उतक या एपिडर्मल टिशू कहते हैं